नमस्कार स्पागत है आपका नेज़वल इंडिया पर मैं हूँ आपके साथ विशाल मिस्त्रा बुल्टिन की सुरुबात करते हैं पहली खबर हातरस से है जहां शिक्षा मित्रों के समेलन में भाग लेने पहुचे शिक्चा मंत्री संदीप सिंग ने शिक्चा मित्रों का हर कदम साथ देने का वादा किया वही मंचपर प्रात्मिक विद्याले की चात्रा ने अपने वित्त की अध्वुत कलासी बहाँ पर मौजूद सभी का मन मोहलिया शिक्षा मंत्री संदीप सिंग ने बताया कि हम सब शिक्षा मित्रों के साथ है शिक्षा मित्रों का शिक्षा विभाग में जो योगदान है वो अमुल्य है शिक्षा मित्रों के लिए जो भी सरकार कर सकती है वो जरूर करेगी लगबग 20 साल से शीक्षा विभाग से जुड़ी हुए शीक्षा मितर पथन पाथन में कौभ सयोग कर रहे हैं उनकी हर समस्या का स्टरकार समधान करे cheaper हम सब लोग सिक्षा मित्रों के साथ हैं और सिक्षा मित्रों के हित के लिए जो जो बहतर कार किया जा सकता है सरकार फरीक उचित कारिकों कर रही है, बेसिक शिक्षा विभाग के परिवार का हिस्सा सिक्षा मित्र है, और हम सब सिक्षा मित्रों का जो योगदान हमारे बेसिक शिक्षा परिवार में है, वो बहुत अमूल है, लगबग 20 वर्षों से सिक्षा मित्र हमारे विभाग के और अभी तक बच्चोंगी कि पहुंचे दूर है किताबे स्कूलों में, क्या खारम रहा है। इस ग्यापन में कहा गया है कि आरोपी पर दर्ज मुकदमे में धाराएं बढ़ाई जाएं साथ ही उस आरोपी को 24 घंटे में गिरफतार कर जील भेजा जाए। इस ग्यापनी ने बुलाया तो वो घर पर वाइद परोग करके सीधे घर पर गए और राइफल से हमारे उपर हबला कर किया। इसे हाई राइफल को सटा दिया। फायर मिस हुई अधरवाइज में कल जीवर जीवर नहीं बचा पाता अपना। मेरे नापूल वगएरा फटे हुए हैं कि राइफल की नाल मेरे इदर लगी थी। और साथ में ब्लड वगएरा भी कही जगे निकला है। स्क्रेचेज हैं सर्फिना जप्टी मारपीट हुई। जो गाली गलोज हुआ। नाली की तरफ दो बार उनों ने उनको घजीद के मारा गाल बैंक ऑफ इंडिया के कुछ अधिकारी थाना कुटवाली शेद में त्रेलवे करिंज चभी गंतारगाथ एक लिक्टी से एंपी के वसूली के लिए इनका रोफ है कि उस लिक्ती दोरा जो है इंसे अबस्तागी जो है ना आजान नगर में गए ते जहां जो हमारे कर्मचारी है उनका खाता है तृवेदी इंंतर्प्राइज जिसके प्रोपराईटर देवेळना तृवेदी जी है और उनका खाता एं-पी आ चल लहा है देवना तिवेदी जी से जबी वसूली के संपरक में गय तो घर पे नहीं थे घर पे उनकी धर्म पत्मी थी उन्होंने फोन करके उनको बुलाया घर पे आते ही उन्होंने दोड़ते जाज़े गुसे में राइफल उठाई और मनीज जी ने जैसा कि बताया कि वो जैसे ही घर प्रवंधक को मुकदमे में रहाद देने के नाम पर ये रिश्वत ली गई थी एंटी करप्शन टीम ने दारोगा को लेकर ठाना गवाना पहुची जहां मुकदमा दर्ज कराया गया है वह इस मामले में दारोगा को निनम्मित कर दिया गया है और चन्नावसी छेत्र के टी अगली खबर बांदा से है जहां परिवहन विहाग ने टैफिक पूलिस के साथ मिलकर चेकिंग अभियान चलाया दरसल इसकूली बच्चों के जीवन के साथ खिलवाल कर रहे ए रिक्षा पर प्रशासन ने हिदायत दी है साथी भी द्याले प्रशासन और बच्चों के अभ के साथ खिलवाल करने वाले वाहनों पर सक्त कारवाई की जाएगी आप जानते हैं कि बच्चों का जो आवागमन होता है स्कूल से घर तक उसको सुरक्षित बनाना है ऐसी स्तिती में जनपत्बाला में यह स्तिती है कि इस रिक्षा पर बच्चों को बहुतात संक्ख्या में धुए जाता है उनको यात्रा कराया जाता है और वो लोडिंग भ गाड़ी की होती है डाइबर के पास अनभव नहीं होता है और उसमें जो है अगल वगल सीटे मना लेते हैं इससे दुरुगटनाओं की संभवना बनी रहती है इसी के दिरिश्टिकत आटो और यह इरिक्षा जो ओबर लोडिंग कर रहे हैं इनकी गाड़ियां सही नहीं है जो बच्चों को ले नहीं जाने के अनिमनने नहीं है उनकी विरुदाज हमने करवाई किया खबार अलिगड से है जहां लंबे समय से अलिगड मतुरा रोड पर गाड़ियों को रोक कर उगाही करने वाले लूटेरों को पूलिस में गिरपतार कर लिया है वहीं पूरे मामले का खुलासा करते हुए पूलिस ने दो आरोपियों को जेल भी भेज़ दिया है बाकी आरोपियों की पूलिस सु तलास कर रही है दो विक्तियों को अप्तर गिरपतार किया गया है शेश्टी दिरफतारी के प्रयास किये जा रहे हैं अगर मिते करवाई करवाई जाए अगली कबर सिधार नगर से है जहां बलिया सांसद शकल दीप राजबर के नाम पर दबंगई करने का मामला सामने आया है जो आरोपी युवक एल्टिगा कार पर सांसद लिखा कर बाजार में लोगों पर रोब दिखा रहा है साथिक खुद को बलिया सांसद सकल दीप राजबर का करीवी बता रहा है आरोपी युवक नगर पंचायत इटाबा का रहने वाला है पुलिस ने जब सांसद से पूच बाइकों की आमने सामने जोड़दार चकर हो गई जिसमें एक बाइक सवार की मौके पर ही मौत हो गई और वहीं इस घटना में एक महिला और बच्ची घायल हो गये है जिने जिला अस्पताल में उप्चार के लिए भरती कराया गया है वहीं M8ी पूलिस का एक मानवीय चेह पूले थे कि एम्बूलेंस आ गई फिर बच्ची और महिला को अस्पताल भिजवाया फिलाल दूनों का इलाज चल रहा है अगली खबर नैनीताल से है जहां सरोवर नगरी और उसके आसपास मुस्लाधार बारिश को देखते हुए जिला अधिकारी धिराज सिंग गर्ब्याल ने 16 सितंबर तक एक से लेकर के बारहमी कक्चा तक आवकाश घोसित कर दिया है दरसल सरोवर नगरी और नैनीताल में मुस्लाधार बारिश रुकने का नाम नहीं लिए रही है वहीं मौसम भिभागने भी और नैनीताल जिले में भारी बारिश होने की संभावना जताई है फिलाल इस बिल्टेन में सिर्फ इतना है देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए निउज वर्ल इंडिया